हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Mahan Sir में। और दोस्तों हम पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी। और ज्योग्राफी में हम पिछली क्लासों में हमने नदियां पढ़ी थीं, नदियों के बारे में हमने पढ़ा था, जिसमें हमने पहले तो हमने जो उत्तर भारत की नदियां थीं उनके बारे में पढ़ा था। बाद में हमने दक्षिण भारत की नदियां पढ़ी थीं, जिसमें हमने गोदावरी वगैरह ये सारी नदियां पढ़ी थीं, कावेरी। और इसके बाद हमने कुछ शहर भी पढ़े थे जो नदियों के किनारे बसे हुए थे। तो अगर आपने वो क्लासें नहीं देखी हैं, पहले वो देखिए जाके, फिर आप ये क्लास देखना आके। और मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि हमारी और भी क्लासें चल रही हैं, जैसे कि हमारी हिस्ट्री की क्लास जो है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। और अगर अभी तक आप लोगों ने वो क्लासें नहीं देखी हैं तो सबसे पहले आप जाइए उनको देखिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पे हिस्ट्री नाम से, आप जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको पूरी की पूरी क्लासें मिल जाएंगी। और हिस्ट्री की मैंने मैराथन्स भी बनाई हैं, जिसमें आपको बहुत ही कम टाइम में आपको पूरा का पूरा इतिहास पढ़ने को मिल जाएगा। लगभग तीस घंटे में आपको पूरा इतिहास और इतने ज़बरदस्त वे में आपको कहीं और नहीं मिल पाएगा। ये मेरा दावा है और दावा दावा ही है। आप चाहें कहीं से भी चेक कर लें, कहीं से भी मिला लें, आपको ऐसा कंटेंट, ऐसा लेक्चर नहीं मिल पाएगा। तो आप पहले वो जाके चाहें तो देख सकते हैं। और हमारी पॉलिटी की क्लासें चल रही हैं बहुत ज़बरदस्त, उनको भी जाके देखिए। और अगली क्लास जो पॉलिटी में आ रही है वो संसद को लेके आ रही है। संसद के बारे में इतना बेहतरीन करके पढ़ने वाले हैं हम, इतना बेहतरीन कि आपको आइंदा कभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही कोई कन्फ्यूजन भी होगी। तो आप वेट करिए, वो क्लासें भी हमारी आ रही हैं और काफ़ी क्लासें पड़ी हुई हैं, उनको देखिए। तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों वही गुजारिश है कि अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ज़रूर कर लें, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अब शुरू करते हैं हम अपनी क्लास। तो क्लास हम शुरू करते हैं तो क्या देखते हैं, आज हम पढ़ेंगे बहुउद्देशीय परियोजनाएं। ये सर क्या होती हैं, बहुउद्देशीय परियोजनाएं क्या होती हैं? आपने Dam का नाम सुना होगा, आपने बांधों का नाम सुना होगा। हाँ सर सुना तो है, बस उन्हीं को पढ़ना है, उन्हीं के बारे में पढ़ना है, उन्हीं के मकसद को जानना है, वो क्यों बनाई जाती हैं, कहाँ पे बनी हैं, उनको क्या कहा गया है, उनसे क्या फ़ायदा है, किन क्षेत्रों को फ़ायदा है, ये सारी बातें पढ़ने वाले हैं। तो देखिए इनको, इनका नाम ही है बहुउद्देशीय परियोजनाएं। देखिए Dam जो होती है उसी को परियोजना बोलते हैं। आप समझते होंगे कि परियोजना सर क्या होती है, हमने तो Dam पढ़े हैं, हमने तो बांध पढ़े हैं, लेकिन परियोजना सर क्या होती है, क्या कोई अलग चीज़ होती है? नहीं, यही होती हैं। बस कुछ ऐसी डैम्स होती हैं जिसके बहुत सारे उद्देश्य होते हैं, उनको बहुउद्देशीय परियोजना कह देते हैं। तो बहुउद्देशीय परियोजना इनके बनाने के उद्देश्य क्या हैं? देखिए इनके बहुत सारे उद्देश्य हैं, इसीलिए इनको बहुउद्देशीय भी कहते हैं। जैसे कि बाढ़ पर नियंत्रण, पानी को रोकना, पानी को ऑब्जर्व करना, पानी का संरक्षण करना, ये सब इन्हीं का काम होता है। बाढ़ नियंत्रण पे काम करना, जल विद्युत उत्पादन, बिजली बनाने के लिए पानी की आवश्यकता आवश्यकता होती है, तो बाढ़ के द्वारा, बांध के द्वारा पानी को रोका जाता है। वही पानी से आपकी बिजली तैयार की जाती है टरबाइन वगैरह लगा के।
और सिंचाई के लिए भी आपने जो नहरें वगैरह देखी हैं ना, वो इन्हीं परियोजनाओं से ही नहरें निकाली जाती हैं, बांधों से ही नहरें निकाली जाती हैं। जो भी नहर निकलेगी ना वो सर यहीं से निकलेगी। मछली पालन के लिए, क्योंकि कोई तालाब है, नहर है, उसमें मछली पालन करना है ना, तो वो पानी भी इसी के लिए चाहिए होता है। इसे मतलब ये एक उद्देश्य है। पर्यटक स्थल मतलब ये बहुत एक तरीके से आकर्षक चीज़ें होती हैं, तो पर्यटन को भी इससे बढ़ावा मिलता है। पर्यटक लोग भी यहाँ पे देखने जाते हैं कैसी बांध है, कैसे पानी निकल रहा है, कहाँ से क्या हो रहा है, कहाँ से नहर निकाली गई है। तो ये सारी चीज़ें बड़ा रोमांचक होती हैं देखने में, तो इनके लिए मतलब ये बांधें बनाई जाती हैं, ये परियोजनाएँ बनाई जाती हैं। अब हम पढ़ेंगे एक एक परियोजना को लेके। तो इतना हम समझ गए इनका उद्देश्य क्या है, सिंचाई, मछली पालन, जल विद्युत और भी सारे उद्देश्य हैं। ये मैंने कुछ प्रमुख उद्देश्य आपको दिखाए हैं जो कि आपको दिमाग में होने ही चाहिए। अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले दामोदर घाटी परियोजना, मतलब दामोदर जो नदी है उस पर एक परियोजना बनी है, उस पर बांध बनाए गए हैं, तो उन बांधों को पढ़ना है। उन बांध, अब ये परियोजना बोलते हैं क्योंकि एक नदी पर कई एक बांध बनाए गए, मतलब एक बहुत बड़ा बांध बनाया गया, उसमें छोटे-छोटे बांध कई एक बनाए गए हैं, तो उसको परियोजना बोल देते हैं। उस नदी पे बनाई गई है, किस पे? दामोदर घाटी नदी पे बनाई गई है। और इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, दामोदर नदी पर यह परियोजना है। सबसे पहली बात तो दामोदर नदी घाटी है तो दामोदर पे तो होगी होगी, बिल्कुल सही बात है सर। और भारत की पहली नदी घाटी परियोजना है सर ये ये किसकी? भारत की पहली नदी घाटी परियोजना ये सर है। अच्छा सर, ये पहली नदी घाटी परियोजना है तो सर कब बनी थी? ये 1948 में बनी थी और नेहरू जी ने इसको भारत का मंदिर कहा था, आधुनिक भारत का मंदिर इसको बोला था। बहुत इम्पोर्टेंट काम थे ये, बहुत इम्पोर्टेंट, मतलब नेहरू जी ने ये क्या बोलता हूँ, एक तरीके से एक कदम उठाया था और बहुत ज़रूरी चीज़ें थी ये उस टाइम के लिए, तो इसे आधुनिक भारत का मंदिर कहा गया था। जिस तरह से एक मंदिर लोगों के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट होता है, इसीलिए ये Dam, क्योंकि इन्हीं से सारा जल, ये सारी व्यवस्था संचालित होने वाली थी, तो ये क्या है, इसको आधुनिक भारत का मंदिर। आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा कि आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था Dam को, तो ये नेहरू जी ने कहा था। और ये यूएसए की टेनेसी नदी पर आधारित है। जैसे कि यूएसए में एक बांध बना हुआ है, मतलब एक परियोजना बनी हुई है टेनेसी नदी पे, तो सेम टू सेम उसी को कट कॉपी पेस्ट करके बनाया गया है, वैसा ही बिल्कुल यहाँ पे आधारित बनाया गया है। और दामोदर और उसकी सहायक नदियों के द्वारा इसको बनाया गया, मतलब दामोदर नदी पे तो ये है ही है, लेकिन कुछ इसकी सहायक नदियाँ हैं, जैसे कि आपकी सहायक नदियाँ बराकर है, कोनार है, तो ये सहायक नदियाँ हैं। इनके पर इनके ऊपर ये बांध बनाया गया। और इसमें क्या है, आठ बांध हैं दोस्तों। कितने हैं? आठ बांध हैं। और इन्हीं आठ बांधों को मिला के क्या कहा गया है, दामोदर नदी घाटी परियोजना कहा गया है या दामोदर घाटी परियोजना कहते हैं। इन सभी बांधों को मिला के ये बात बोलते हैं। तो ये बात है सर, हाँ सर यही बात है। अब इस नदी घाटी परियोजना पर जो है सर कितने बांध बने हुए हैं सर? आठ बांध बने हुए हैं। कुछ बांध मैं लेके आया हूँ, जैसे कि मैथान बांध है। मैथान बांध आपका कहाँ पे है? बराकर नदी पे है सर। और ये जो है झारखंड में स्थित है। कहाँ पे? ये ज़्यादा से ज़्यादा जो दामोदर नदी घाटी है ना, ये झारखंड में ही ज़्यादा चलती है। छत्तीसगढ़ है आपके, झारखंड है आपका, वेस्ट ऑफ बंगाल है, ये वहाँ पे आपकी क्या है, इसका ज़्यादा वो रहता है। झारखंड और छत्तीसगढ़ में इसका ज़्यादा है। तो झारखंड में ये क्या है, इसका क्या है, ये बराकर नदी पे मैथान बांध आपका कहाँ पे है? झारखंड में है और बराकर नदी पे। ये सारे के सारे आपके क्या हैं, झारखंड के। तिलैया बांध बराकर नदी पे है। पंचेत बांध जो है वो आपका दामोदर नदी पे है और कोनार बांध आपका कोनार नदी पे है। तो ये बातें आपको याद रखना है। और ये सारे के सारे बांध आपके कहाँ पे हैं, झारखंड में। ये कुछ प्रमुख बांध हैं, इनको आप याद रखना। तो दामोदर नदी घाटी कहाँ बनी है? ये आपकी क्या है, दामोदर नदी पर बनी है। यूएसए की टेनेंसी नदी पे आधारित है। आठ बांध हैं जिसमें आपके मैथान, तिलैया, पंचेत, कोनार ये कुछ प्रमुख बांध हैं, तो इनको आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और भी कुछ बांधे हैं जिनके बारे में हमको पढ़ना है। तो और आपका क्या है, भाखड़ा नांगल बांध आपने सुना होगा, जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में है और सतलुज नदी पे आपका बना हुआ है। तो ये जो भाखड़ा नांगल परियोजना है, इसमें क्या है, दो बांध हैं, एक भाखड़ा है एक नांगल है। तो ये दो बांध हैं और ये सतलुज नदी पे हैं। ये दोनों बांध आपके, एक तो आपका भाखड़ा जो बांध है वो हिमाचल प्रदेश में और नांगल जो बांध है वो पंजाब में है। कैसे याद रखना है सर? देखिए नांगल में ऊपर एक बिंदी लगी हुई है और पंजाब में भी एक बिंदी लगी हुई है, तो आप इससे थोड़ा कनेक्ट करना है, जिसमें बिंदी है वो पंजाब और नांगल में ही है। बाकी भाखड़ा और हिमाचल, भाखड़ा और हिमाचल जो क्या है ये आपको इससे याद करना है। भाखड़ा हिमाचल में है और नांगल पंजाब में। अब इस भाखड़ा नांगल परियोजना पर क्या हुआ है, एक गोविंद सागर झील भी बनाई गई है जो कि कृत्रिम झील है और ये भी आपकी हिमाचल प्रदेश में ही है। आपसे पूछा जाता है कि गोविंद सागर झील आपकी कहाँ पे है, तो गोविंद सागर झील आपकी दोस्तों कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में है और कृत्रिम झील है। अब एक झील और है आपकी गोविंद बल्लभ पंत सागर, लेकिन वो आपकी कहाँ पे, वो यूपी में है, सोनभद्र जिला है और वो रिहंद नदी पे है। तो अभी हम पढ़ेंगे उसके बारे में। गोविंद सागर झील जो कि कृत्रिम झील है भारत की, और भाखड़ा नांगल जो बांध है ना उसकी ऊंचाई कितनी है, जो भाखड़ा नांगल बांध है ना, भाखड़ा बांध जो कि आपका सतलुज नदी पे है और जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में, उसकी जो ऊंचाई है वो आपकी कितनी है, 226 मीटर आपकी ऊंचाई है। और दोस्तों ये विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। गुरुत्वीय बांध मतलब सर इसका जो गुरुत्वाकर्षण है ना, मतलब इस पर जो पानी आ रहा है ना नीचे की तरफ, वो बहुत विकट आ रहा है, मतलब उसका बहुत ज़्यादा गुरुत्व है, गुरुत्वीय उसमें त्वरण ज़्यादा काम कर रहा है। गुरुत्वाकर्षण बांध है, मतलब बहुत बड़ा, सबसे बड़ा भारत का और पूरे विश्व का सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। तो ये सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। पानी जो मतलब नीचे को आता है तो उसमें एक गुरुत्व आ जाता है नीचे की तरफ जब गिरती है, क्योंकि पृथ्वी किसी भी चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, तो उसमें जो गुरुत्व है तो वो सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध आपका यही है, 226 मीटर ऊंचा है और सबसे आपका क्या है, गुरुत्वीय बांध है सबसे पूरे विश्व का। अब एक नदी आपकी क्या है, रिहंद नदी, इस पर हम पढ़ लेते हैं ये बांध को भी, रिहंद नदी परियोजना, जो रिहंद बांध परियोजना बोलें चाहे रिहंद नदी परियोजना बोलें चाहे कुछ भी बोलें, आपका मतलब वही होना है। अब ये रिहंद नदी पर स्थित है दोस्तों, रिहंद नदी पर ये स्थित है, यूपी के सोनभद्र में है। कहाँ पे है सर? यूपी के सोनभद्र जिले में ये आपका रिहंद बांध परियोजना स्थित है। गोविंद बल्लभ पंत सागर झील आपकी यहीं पे स्थित है, अभी मैंने बताया था। जो रिहंद बांध परियोजना है, और ये रिहंद आपकी सोन की सहायक नदी है, जो हमने अमरकंटक से देखी थी सोन, और सोन नदी गंगा में मिल जाती थी पटना में, तो ये उसकी सहायक नदी है आपकी, क्या है, रिहंद उसकी सहायक नदी है। और सोनभद्र जिले में ये परियोजना है। गोविंद बल्लभ पंत सागर यहाँ पे झील है, और ये झील भी आपकी कृत्रिम झील है, लेकिन ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। हालांकि देखिए यहाँ पर जो झील है आपकी, एक मिनट, ये क्या हो रहा है, एक मिनट, ये जो आपकी झील है ना यहाँ पे गोविंद सागर झील, ये भी आपकी कृत्रिम झील है, लेकिन जो ये झील है आपकी, ये सबसे बड़ी झील है, भारत की सबसे बड़ी झील और कृत्रिम झील है। झीलों को भी पढ़ेंगे, अगला जो हमारा लेक्चर है वो झीलों के ऊपर ही है, तो झीलों को भी हमें पढ़ना है। अब अगला बांध हम पढ़ते हैं हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध ये महानदी पर है। सर ये महानदी कहाँ है? सर ये उड़ीसा में है। उड़ीसा की महानदी पर आपका हीराकुंड बांध बनाया गया है। तो हीराकुंड बांध सर बनाया गया है, तो इसकी जो लंबाई है सर वो कितनी है? 25 किलोमीटर तक ये लंबा पुल है। 25 किलोमीटर लंबी आपकी क्या है, एक बांध है। ये क्या है, बांध है, पुल नहीं बांध है। मतलब ये जो बांध बना हुआ है 25 किलोमीटर तक, 25 किलोमीटर आप समझते हैं ना, 25 किलोमीटर आपका 25 किलोमीटर होता है और बहुत बड़ा मतलब एक लंबा एक क्या हो जाता है, ये बांध हो जाता है। लेकिन जो इसका मुख्य बांध है ना वो सर 4.8 किलोमीटर ही है, मतलब कि लगभग लगभग 5 किलोमीटर की बात करते हैं, लगभग लगभग अगर आप देखें तो 5 किलोमीटर आपका क्या है ये बांध है सर। हाँ सर 5 किलोमीटर ही है, बस 200 मीटर तो कम ही रह गए। 5 किलोमीटर तक का ये बांध बना हुआ है और विश्व का सबसे लंबा बांध है ये, पूरे विश्व का, भारत का नहीं पूरे विश्व का सबसे लंबा बांध है कौन सा आपका? हीराकुंड बांध। देखिए अब यहाँ पे दो पॉइंट बनते हैं। अगर विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध पूछा जाए या भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध पूछा जाए तो आपका कौन सा होगा? ये भाखड़ा आपका क्या होगा, या भाखड़ा नांगल परियोजना जो होगी ये सबसे ऊंची आपकी होगी, भाखड़ा बांध। और अगर सबसे लंबे बांध की बात की जाए तो आपका हीराकुंड बांध जो कि विश्व का सबसे लंबा बांध है, लगभग 25 किलोमीटर आपकी क्या है इसकी लंबाई है। अब उसके बाद देखते हैं आपका क्या है, टिहरी बांध। टिहरी बांध सर क्या है? ये भागीरथी नदी पर है और कहाँ पे है? उत्तराखंड, क्योंकि भागीरथी नदी जो उत्तराखंड से ही तो निकलती है, यही तो सर गंगा कहलाती है आगे चल। हाँ सर हमने पढ़ा था गंगा नदी यही भागीरथी बनती है, जिसमें अन्य सहायक नदियाँ मिलती हैं तब जाके ये बनती है। और भारत की ही ये नदी है और भारत की तो हम पढ़ ही रहे हैं फिलहाल। तो टिहरी बांध आपका कहाँ है? भागीरथी नदी पे उत्तराखंड में है और ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। क्या है? देखिए सब में एक एक पॉइंट बन रहा है। सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध भाखड़ा नांगल बांध, सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध, सबसे ऊंचा बांध भारत का ये आपका क्या है? दो सौ इकसठ किलोमीटर, ए, दो सौ इकसठ मीटर ऊंचा है और ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध। अब यहाँ पे बांधों से संबंधित मैंने एक चार्ट बना दिया है, मतलब ये चार्ट है, इसको आप अभी पढ़ेंगे, अभी दिखाते हैं इसमें क्या है। पहले ये फरक्का बैराज को भी निपटा देते हैं। फरक्का बैराज या फरक्का बांध, इसको फरक्का बैराज भी बोल देते हैं, फरक्का बांध भी बोल देते हैं। ये गंगा नदी पर है। गंगा नदी जो पश्चिम बंगाल में ये बहती है, मतलब यहाँ पे ये फरक्का जो है ना, देखिए यहाँ पे सीधी सीधी बात समझिए, फरक्का बैराज किस नदी पे है? गंगा नदी पर है। और गंगा नदी कहाँ पे? ये पश्चिम बंगाल में ये फरक्का बैराज बना हुआ है। वहाँ से ये क्या है, हुगली नदी यहाँ पे निकलती है, इसी बांध से हुगली नदी निकलती है। तो अगर आपसे ये भी बोला जाए कि फरक्का बैराज हुगली नदी पर है तो ऐसा नहीं होगा, बल्कि हुगली नदी इसी बांध के जरिए निकाली जाती है, तो ये गंगा नदी पर है। अगर कहीं पे गंगा नदी नहीं मिलता है, हुगली नदी दिया है, तो आप इसको हुगली नदी भी लगाएंगे। और कोलकाता शहर जो है वो हुगली नदी के किनारे है। हालांकि हमने पिछली क्लास में बताया भी होगा ये, क्योंकि हमने पिछली क्लास में नदियों के किनारे शहर की बात भी की थी। अब ये एक चार्ट है जिसमें सबसे ऊंचा बांध आपका क्या है, टिहरी बांध है, 260 या इकसठ किलो इकसठ मीटर आपका। भाखड़ा नांगल बांध 226 मीटर, सरदार सरोवर बांध 138 मीटर। उसके बाद हीराकुंड बांध आपका आ जाता है और हीराकुंड बांध आपका यहाँ पे इसकी ऊंचाई तो लिखी नहीं है फिलहाल, ये चौथे नंबर पे। उसके बाद आपका नागार्जुन बांध जो कि आपका कृष्णा नदी पे बना हुआ है आंध्र प्रदेश में। तो ये सारे बांध आपको पता होने चाहिए। ये इनका क्या है क्रम है, अगर आपसे कभी भी पूछ लिया जाए इस तरह से सबसे ऊंचा कौन सा है, तो ये आपको याद रखना है, टिहरी भाखड़ा सरदार, टिहरी भाखड़ा सरदार और हीराकुंड नागार्जुन, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये कुछ हमने राज्य वाइज कुछ आपके बांध लेके आए हैं, जो इम्पोर्टेंट बांध थे वो हमने डिटेल में देख लिए, थोड़ी बहुत उनकी डिस्क्रिप्शन भी देख ली। लेकिन अब जो है कभी-कभी आपसे मिलान करने को आ जाता है, मैच दी कॉलम करने को आ जाता है, या डायरेक्ट भी पूछ सकता है अगर आपका कोई वनडे एग्जाम होता है तो। तो ये मैंने राज्य वाइज आपके क्या हैं कुछ बांध लेके आया हूँ। ये इधर के बांध हैं और ये आपके क्या हैं बांध हैं। एक एक को पढ़ते हैं सर, ये वाले बांध पढ़ेंगे, ये वाले बांध पढ़ेंगे। तो ये देखिए हिमाचल प्रदेश के सबसे पहले बांध देख लेते हैं। इनमें बस आपको यही याद रखना है ये हिमाचल प्रदेश के हैं और किस नदी पे हैं बस। हालांकि वही बांध होंगे जो हमने पढ़ रखे हैं, और अभी और भी इसमें बांध हैं तो हम बहुत सारे बांध पढ़ने वाले हैं। और आपको बांधों के लिए किसी और की क्लास देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसा मेरा दावा है। और भाखड़ा नांगल जो बांध है वो सतलुज नदी पे है सर, कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में है भाखड़ा नांगल बांध। भाखड़ा जो बांध है वो कहाँ पे है? सतलुज पे है। नांगल तो पंजाब में है सर, ये सतलुज नदी पे है। उसके बाद एक पोंग बांध है, पोंग Dam है जो आपकी ब्यास नदी पे, पोंग Dam कहाँ पे? ब्यास पे है। चमेरा बांध आपकी रावी नदी पे है, चमेरा बी, चमेरा बी, चमेरा बी, ऐसे याद कर लेना, चमे राबी, चमे राबी, चमे राबी, आप ऐसे याद करेंगे तो हो जाएगा। नापता झाकरी आपका सतलज पे, भाखड़ा, नापता झाकरी, ये सारे के सारे आपके कहाँ पे हैं? सतलज पे हैं। पोंग आपका कहाँ पे है? ब्यास नदी पे है। चमेरा आपका रावी नदी पे है, ये आपको याद रखना है। अब उत्तराखंड के बांध को देख लेते हैं। उत्तराखंड में आपको आपका टनकपुर टेहरी बांध है और टनकपुर, दोनों टार से ही हैं, टनकपुर टेहरी, कौन सा है? टेहरी बांध और टनकपुर बांध। जो टिहरी बांध है वो हमने अभी देखा भागीरथी पे, और जो टनकपुर बांध है वो आपका ब्यास नदी पे है। तो ये आपको पता होना चाहिए कौन सा बांध किस नदी पे है, यहाँ से मैच द कॉलम बन जाता है। और ये एक तरीके से मैच द कॉलम ही दिए हुए हैं, बस यहाँ पे मैच करके दिए हुए हैं, बस ये बात है। तो टनकपुर जो बांध है वो ब्यास नदी पे है, टेहरी बांध भागीरथी नदी पे है। अब पंजाब के बांध देख लेते हैं। नांगल बांध जो कि आपका सतलज नदी पे है। हरिके बैराज बांध, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप बिल्कुल नहीं भूलना। हरिके बैराज बांध ये ब्यास और सतलज के संगम पर बना हुआ है। ब्यास, जहाँ पे ब्यास नदी जो है ये पूरा का पूरा ये क्या है, ब्यास नदी सतलज में मिल जाती है। तो जहाँ पे ये मिलती है वहीं पे ये Dam बना हुआ है हरिके बैराज बांध। तो हरिके बैराज बांध जैसे कि एक तरीके से ये आपकी सतलज नदी यहाँ से निकल के ऐसे ऐसे जाती है और यहाँ से आपकी क्या है ब्यास नदी आपकी यहाँ पे जैसे मिल जाती है, तो यहीं पे आपका क्या बना दिया गया है, हरिके बैराज बांध बनाया गया है। अब एक बांध है थीन बांध जो कि रावी नदी पे। थीन बांध सर क्या है, रावी नदी पे थीन बांध। और थीन बांध जो कि रावी नदी पे है, तो थीन बांध अगर रावी नदी पे है तो इसको हम क्या करेंगे सर, थीन बांध आपका रावी नदी पे है। और रणजीत सागर बांध ये भी सर रावी नदी पे है। तो ये सब बांध आपको पता होना चाहिए किस नदी पे है। थीन बांध है, रावी, रणजीत बांध है, ये सारे के सारे आपके रावी नदी पे हैं। नांगल सतलज पे, हरके बैराज ब्यास और सतलज पे है। अब उत्तर प्रदेश के बांध आप देख लीजिए सर, जैसे कि रिहंद बांध, यहाँ पे रिहंद बांध जो है सर यहाँ पे मैंने चेंज नहीं किया है, ये आपका यहाँ पे टाइप एरर है। और रिहंद बांध सीधी सीधी बात है, ये रिहंद नदी पे है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, यूपी के सोनभद्र ज़िले में है और ये रिहंद बांध रिहंद नदी पे, इसको मैं सही कर दूंगा। और उसके बाद माता टीला बांध बेतवा नदी पे है, कहाँ पे है सर? झांसी में है। लक्ष्मीबाई बांध आपका कहाँ पे है? बेतवा नदी पे है, कहाँ पे है सर? झांसी में है। तो दोनों के दोनों बांध, माता टीला बांध, लक्ष्मी और क्या बोलता हूँ, माता टीला बांध बेतवा नदी पे है, लक्ष्मीबाई बांध आपका क्या है? बेतवा नदी पे। लक्ष्मीबाई तो झांसी में है ये, माता टीला का मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन है कि ये झांसी में है या फिर ललितपुर में है। हालांकि हम यूपी स्पेशल तो पढ़ नहीं रहे, हमको सिर्फ बांध और उनकी नदी पता होना चाहिए अभी, तो ये हम पढ़ रहे हैं। जब यूपी स्पेशल, स्पेशल की क्लास होगी तब उसमें सारा कुछ मटेरियल जो है वो यूपी स्पेशल का ही मिलेगा आपको। तो आपका क्या है? माता टीला बांध ये है, और आपका क्या है? लक्ष्मीबाई ये आपका है। अब राजस्थान, राजस्थान को हम पढ़ते हैं और राजस्थान के बांध जैसे कि राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध, इसमें राणा प्रताप, जवाहर सागर ये दोनों के दोनों आपके कहाँ पे हैं? चंबल नदी पे हैं, और दोनों ही आपके कहाँ पे हैं? राजस्थान में हैं। तो ये आपको याद रखना है, राणा प्रताप और जवाहर सागर चंबल नदी पे हैं और राजस्थान में हैं। अब गुजरात के बांध जैसे कि सरदार सरोवर आपको पता ही चल जाएगा कि नर्मदा नदी पे है और गुजरात में होगा। साबरमती परियोजना आपको पता ही है, नर्मदा साबरमती नदी पे होगी और गुजरात में होगी। बस उकाई बांध और काकरा पार आपका जो बांध है ये आपको याद करना है। देखिए उकाई और काकरा ये दोनों तापी नदी पे हैं। उकाई और काकरा दोनों के दोनों आपके तापी नदी पे बनाए गए हैं और कहाँ पे हैं सर? गुजरात में। उकाई बांध कहाँ है? गुजरात में। ताप काकरा पार कहाँ पे है? गुजरात में। सरदार सरोवर गुजरात में, साबरमती गुजरात में। अब ये जो मध्य प्रदेश है इसके कुछ बांध हैं, इनको देख लीजिए। इसके जो हैं जैसे कि एक आपका तबा बांध है और तबा बांध आपका तबाही नदी पे है। अब एक बांध है बाण सागर बांध, और ये बाण सागर बांध जो है ये सर सोन नदी पे है। जो मध्य प्रदेश से एक नदी निकलती है ना सर, सोन नदी, जो कि आपकी गंगा में मिलती है पटना में जाके, और सोन की ही सहायक हमने बताया था आपको रिहंद नदी है, और सोन नदी आपकी अमरकंटक से निकलती है, मैकाल रेंज से। अमरकंटक से सर एक नदी और निकल रही थी, बताया था आपने, नर्मदा नदी। तो दो नदियां हैं जो अमरकंटक से निकलती हैं, सोन और नर्मदा। तो ये बाण सागर बांध आपका नर्मदा नदी पे है। और ओंकारेश्वर बांध जो कि ये भी आपका नर्मदा नदी पे है। इंदिरा सागर आपका चंबल नदी पे है, धुआंधार नर्मदा नदी पे, कपिलाधार नर्मदा नदी पे, गांधी सागर चंबल नदी पे। तो देखिए जहाँ पे सागर लगा हुआ है वो सारे के सारे बांध चंबल नदी पे हैं।
कैसे सर? अब सर ऐसे तो बाण सागर भी है, नहीं सर बाण सागर तो आपका सोन नदी पे। बाकी आप देखिए जैसे किसी के नाम के आगे इंदिरा सागर लगा दिया, जैसे नाम इंदिरा था सागर कर दिया, नाम गांधी था सागर कर दिया, तो ये चंबल नदी पे हैं। जैसे यहाँ पे राणा प्रताप सागर, जैसे यहाँ पे जवाहर सागर, ये चंबल नदी पे स्थित हैं। तो आप एक मतलब ये एक क्या बोलता हूँ, ये एक थॉट होता है कि कैसे किस चीज़ को पकड़ना है, कैसे किस चीज़ को याद करना है। तो बाण सागर आपका क्या है, सोन नदी पर होना चाहिए। बाण सागर को आपका क्या है, सोन पे होना चाहिए। बाकी आपके इंदिरा सागर, गांधी सागर, ये आपके चंबल नदी पे हैं। कपिलाधार और धुआंधार नर्मदा नदी पे हैं। ओंकारेश्वर आपका नर्मदा नदी पे है, तो ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों महाराष्ट्र के बांध हैं, इनको देख लीजिए। महाराष्ट्र का आपका जायकबाड़ी है, जो कि अब यहाँ पर भी क्या है, मैंने फिर से यहाँ पे क्या है गड़बड़ कर दिया। यहाँ पर भी क्या है, अभी सतलज आपका चेंज नहीं हुआ, तो यहाँ पे यहाँ पे जो महाराष्ट्र का जायकबाड़ी बांध है, ये मेरे ख्याल से ये जो मुझे लग रहा है या तो ये तापी नदी पे है या फिर गोदावरी नदी पे है। कौन सा जो जायकबाड़ी बांध है, ये आपको मेरे ख्याल से मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, ये गोदावरी नदी पे है आपका कौन सा जायकबाड़ी। जायकबाड़ी बांध आपका कहाँ पे है सर? गोदावरी नदी पे है। और छोप बांध आपका कृष्णा नदी पे है। कोयना बांध आपका कोयना नदी पे है। ये महाराष्ट्र के बांध हैं। जहाँ जहाँ पे एरर है वो मैं सही कर दूंगा, ये वाला और ये वाला। मुझे थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ जब मैं खुद बना रहा होता हूँ क्लास, तो ध्यान नहीं रहता कहाँ क्या करना है, मतलब कट कॉपी पेस्ट करके करता हूँ ना तो ध्यान नहीं रहता है फिर। अब यहाँ पे देखिए सर, अब कर्नाटक के बांध हैं थोड़े, जैसे कि जोग या महात्मा गांधी जो बांध है ये शरावती नदी पे है, इसको शरावती बांध भी कहते हैं। जोग जोग बांध, महात्मा गांधी बांध या फिर शरावती बांध, ये आपका कहाँ पे है? शरावती नदी पे है। एक आपका क्या है, लिंग नमक्को बांध है जो कि शरावती नदी पर ही है। कौन सा बांध सर? लिंग नमक्को बांध। लिंग नमक्को बांध ये भी आपका कहाँ पे? शरावती नदी पे है। शिव समुद्रम बांध है, ये भी आपका कहाँ पे? शरावती नदी पे। एक आपका लिंग नमक्को, एक आपका शिव समुद्रम, ये दोनों के दोनों आपके कावेरी नदी पे हैं। एक आपका हिडक्कल परियोजना है जो कि घाट प्रभा नदी पे है, तो ये भी आपको याद रखना है। और पोचमपाद बांध है जो कि आपका गोदावरी नदी पे है। तो कर्नाटक के आपको सारे के सारे बांध पता होना चाहिए, लिंग नमक्को, शिव समुद्रम, हिडक्कल, पोचमपाद, ये थोड़े अटपटे भी नाम हैं तो याद करने में दिक्कत तो होगी, लेकिन आपको याद तो करना ही पड़ेगा। तो पोचमपाद परियोजना ये आपकी कहाँ पे है? पोचमपाद आपका कहाँ पे है? ये आपका क्या है, शिव समुद्रम, हिडक्कल परियोजना, लिंग लिंगनमक्को, ये सारे के सारे आपके कहाँ पे हैं? गोदावरी में हैं।
अभी जो पोचमपाद है ना, पोचमपाद आपका गोदावरी नदी पे है, ये कहीं कहीं आपको तेलंगाना में मिल जाता है, तेलंगाना में भी मतलब इसका एरिया लगता है। तो ये पोचमपाद परियोजना जो है तेलंगाना में भी है और ये कर्नाटक में भी है। तो ये गोदावरी नदी पे है। अब इसके बाद केरल के बांध हैं, एक ही दो ही बांध हैं आपके केरल के। एक आपका इदुक्की, इसको बोलते हैं इदुक्की या पेरियार बांध, जो कि पेरियार नदी पे है। एक आपका सबरीगिरी है जो कि आपका पंबा नदी पे है। और सबरीगिरी को कैसे याद करेंगे, क्योंकि सबरीमाला टेम्पल कहाँ पे है, केरल में है सर। और पंबा नदी के किनारे आपका क्या है, ये बांध बना हुआ है पंबा नदी पे सबरीगिरी। इदुक्की बांध और सबरीगिरी बांध ये आपके कहाँ पे हैं, केरल में। इदुक्की बांध पेरियार नदी पे है, इसको पेरियार बांध भी बोला जाता है। और पंबा नदी पे आपका सबरीगिरी बांध है। तेलंगाना में सर नागार्जुन सागर बांध, ये तेलंगाना में है। कहीं कहीं आपको लिखा मिलेगा कि ये आंध्र प्रदेश में है सर। अच्छा सर, ऐसा भी है? हाँ सर, ऐसा होता रहता है क्योंकि आंध्र प्रदेश से ही तेलंगाना निकला है। अगर तेलंगाना नहीं दिया है तो आपका आंध्र प्रदेश लगेगा, लेकिन तेलंगाना दिया ही होगा। तो तेलंगाना में आपका कौन सा है, कृष्णा सागर, जो नागार्जुन बांध है वो कृष्णा नदी पे है। और पोचमपाद परियोजना ये भी आपकी क्या है, ये आपकी कर्नाटक और जो क्या बोलता हूँ तेलंगाना दोनों में है और गोदावरी नदी पे है। अब ये जो आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश के कुछ बांध हैं, जैसे कि श्रीशैलम बांध है। और ये श्रीशैलम बांध आपका कहाँ पे है, ये आपका है आपका कृष्णा नदी पे है। अलमट्टी बांध है, ये भी आपका कृष्णा नदी पे है। तो ये आपको याद रखना है। तमिलनाडु के सर कौन से बांध हैं, पायकारा बांध जो कि पायकारा नदी पे है, मेट्टूर बांध जो कि सर कावेरी नदी पे है। तो ये बांध आपको पता होने चाहिए थे। अभी और भी बांध हैं, अभी क्लास आपकी ख़त्म नहीं हुई है। अब ये एक बांध है किसाऊ बांध परियोजना। सर क्या है, किसाऊ बांध परियोजना। अब ये किसाऊ बांध परियोजना सर कहाँ पे है, ये टोंस नदी पे बना हुआ है सर, टोंस नदी पर बना हुआ है सर। ये टोंस नदी कहाँ की है, ये जो सर टोंस नदी है ना, इससे जो लाभान्वित राज्य हैं उनको एक बार देख लीजिए। इससे जो लाभान्वित राज्य हैं जैसे हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड इससे लाभान्वित होता है। इससे हरियाणा और दिल्ली भी इसमें लाभ उठाते हैं। राजस्थान और उत्तर प्रदेश भी इसका लाभ उठाते हैं, क्योंकि टोंस नदी आपकी उत्तर प्रदेश में है और ये उत्तर प्रदेश में है, वो तो आपकी है ही है उत्तर प्रदेश में। और क्या बोलता हूँ, इससे जो लाभ होता है ना टोंस नदी से, ये इन सारे लोगों को लाभ होता है, इन सारे राज्यों को इसका लाभ मिलता है। अब आगे बढ़ते हैं, और भी परियोजनाएं हैं जो मैंने इस तरह से रखी हैं, वही परियोजनाएं हैं, परियोजनाएं जो मैंने बताई हैं वही हैं, बस कुछ इसमें ऐड हैं। एक बार आपका रिवीजन, अभी मैंने राज्य वाइज और नदी वाइज आपको करा दिया है। अब नदी वाइज आप परियोजना को, जैसे कि सिंधु नदी के किनारे कौन सी है, निम्नो बाजपो परियोजना बनी हुई है। झेलम के आपके नदी पे आपकी तुलबुल और उरी परियोजना है, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही चिनाब नदी पे आपकी सलाल परियोजना है, बगलीहार परियोजना है और दुलहस्ती परियोजना आपकी है। तो चिनाब, बगलीहार, दुलहस्ती, चिनाब पर आपकी कौन सी सलाल है, बगलीहार है, दुलहस्ती है।
रावी नदी पर आपकी चमेरा व थीन परियोजना है। चमेरा परियोजना और थीन परियोजना हमने आपको बताई थी, लेकिन इनके राज्य आपके अलग अलग थे। चमेरा और थीन परियोजना, चमेरा आपकी कहाँ पे थी? चमेरा सर आपकी हिमाचल में थी। और थीन आपकी सर कहाँ पे थी? थीन आपकी शायद मेरे ख्याल से मैंने अभी आपको बताया था पंजाब में थी। तो थीन आपकी यहाँ पे देख भी दिखा भी देता हूँ आपकी कहाँ पे थी। तो थीन आपकी कहाँ पे थी, ये देखिए मैंने बताया था आपको पंजाब में थीन, और चमेरा आपका कहाँ पे, रावी में, मतलब हिमाचल प्रदेश में है। और, और जो आपकी ब्यास नदी पे आपका पोंग Dam बना हुआ है, कौन सा पोंग Dam आपका कहाँ पे, ब्यास नदी पे। सतलज नदी पे कौन कौन से हैं, भाखड़ा नांगल है, नाथपा है, कोलडाम है। तो ये सारे के सारे आपके बांध आपके कहाँ पे हैं, सतलज पे हैं। अब इधर जैसे महानदी पे आपका हीराकुंड बांध है, टिकरपारा बांध है, नराज परियोजना है, ये आपके महानदी पे बांध हैं। लेकिन हीराकुंड तो आपको पता ही होगा सर, लेकिन और भी बांध हैं जो हीराकुंड नदी मतलब महानदी पे हैं, वो आपके टिकरपारा, हीराकुंड और नराज परियोजना। गोदावरी पे आपका कौन सा है, पोचमपाद है, जायकबाड़ी है। गोदावरी पे आपका पोचमपाद और जायकबाड़ी हमने बताया था अभी। गोदावरी पे आपका कौन सा है, पोचमपाद और जायकबाड़ी। चिनाव, यहाँ पे देखिए फिर से मुझसे गड़बड़ हो गया, यहाँ पे मैंने चिनाव कर दिया। यहाँ पे आपकी जो नदी है सर वो कृष्णा है। बहुत एरर होता है सर इसमें, बहुत एरर हो जाता है कभी कभी। तो यहाँ पे जो नदी है वो सर कौन सी है, कृष्णा नदी है। और कृष्णा नदी पे आपके नागा अर्जुन, तेलुगु, गंगा, श्रीशैलम और आलमट्टी बांध, ये आपके क्या हैं, ये सारे के सारे बांध आपके किस पे हैं, कृष्णा नदी पे हैं। कावेरी नदी पे आपका कौन सा है, शिव समुद्रम बांध है। और ये शिव समुद्रम सर कहाँ पे है, ये सर आपका शिव समुद्रम तो सर मैंने आपको बताया था ये कहाँ पे है सर। सर बता दीजिए एक बार कहाँ पे शिव समुद्र। मैं आपको बताता क्या हूँ, मैं आपको दिखाई देता हूँ कि सर कहाँ पे शिव समुद्रम हमने आपको बताया था। ये कर्नाटक में आपका क्या है बांध है, ये शिव समुद्रम है, हिडक्कल है, पोचमपाद है, ये सारे के सारे कर्नाटक में हैं। और ये कहाँ पे था, कावेरी नदी पे था। तो यहाँ पर भी हमको क्या मिला है, कावेरी नदी ही मिली है, तो ये कावेरी नदी पे है सर। अब शिव समुद्रम बांध आपका कहाँ पे है, कावेरी नदी पे। मेट्टूर बांध आपका कहाँ पे, तमिलनाडु में है। और ये आपका कहाँ पे, पायकारा एक बांध है जो कि आपका कहाँ पे, तमिलनाडु में है, और वो आपका पायकारा नदी पे है। ये आपका कावेरी नदी पे आपका कौन सा है, मेट्टूर बांध। साबरमती जो नदी है उस पर आपका एक धरोई बांध है। हालांकि एक साबरमती बांध तो है ही है, लेकिन साबरमती पे एक धरोई बांध है, तो इसको आप याद रखना। अब कुछ और बांध हैं उनसे संबंधित जो राज्य हैं, मतलब जिन बांधों से उनको उन लाभ, कुछ मतलब जो बांधें हैं हमारी, उनसे जो लाभान्वित राज्य हैं उनके आधार पे देख लीजिए। जैसे कि दामोदर नदी घाटी आपकी दामोदर नदी पर तो है ही है, और इससे जो पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, ये वाले राज्य इससे लाभ उठाते हैं, पश्चिम बंगाल और झारखंड, क्योंकि जो बांध है उससे आपका यही लाभ उठाते हैं। वैसे बांध तो ये मतलब नदी तो आपकी छत्तीसगढ़ से भी जाती है ये, लेकिन ये जो बांध है ना सर, ये आपका यही उठाते हैं। नागार्जुन सागर बांध जो है यहाँ पे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इसका फ़ायदा उठाते हैं, ये इससे लाभ लेते हैं कृष्णा नदी पे। श्री सैलम परियोजना से कृष्णा नदी पे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना ही लाभ उठाते हैं। बाण सागर सर सोन नदी पे, इसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार राज्यों को लाभ होता है। सरदार सरोवर सर कहाँ पे है? नर्मदा पे, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, इन चार राज्यों को इस सरदार सरोवर जो बांध है इससे लाभ होता है। निम्नो बाजपो परियोजना सर सिंधु नदी पे, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में इसका लाभ मिलता है। चुटक परियोजना आपकी कहाँ की है? लद्दाख की है। अलमट्टी बांध आपकी कृष्णा नदी पे और चुटक परियोजना आपकी सुरु नदी पे। किस पे? सुरु नदी पे। अलमट्टी बांध आपकी कृष्णा नदी पे, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में इसका वो रहता है। चंबल बांध आपका चंबल नदी पे, मध्य प्रदेश और राजस्थान में इसका लाभ होता है। केन बेतवा लिंक सर कहाँ पे? केन बेतवा आपकी चंबल सिंध बेतवा, ये उत्तर प्रदेश प्लस मध्य प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में आपकी क्या है? केन बेतवा लिंक परियोजना बनी हुई है केन बेतवा नदी पे। गंडक परियोजना सर उत्तर प्रदेश और बिहार इससे लाभ लेते हैं और गंडक परियोजना गंडक नदी पर ही है। आगे बढ़ते हैं सर, और भी आपके क्या है कुछ मतलब अब यहाँ पे सर क्या है, यहाँ पे क्या आ गई हैं, ये क्या है राज्य और उनकी प्रमुख क्या है झीलें आ गई हैं। तो ये झीलें मतलब ये गलती से इसमें ऐड हो गई हैं और झीलों को हम अगली क्लास में पढ़ने वाले थे, तो उनको हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। ये किसी भी तरह से आपकी क्या है इसमें ऐड हो गई हैं, हम इनको अगली क्लास में पढ़ेंगे। और ये इतने सारे आपके क्या थे, बांध थे, तो ये आपको याद रखना है। और हमारी जो क्लास है सर वो आपकी यहीं पे हम क्या करते हैं, इसका एंड करते हैं, यहीं पे इसको क्या करते हैं, ख़त्म करते हैं इस क्लास को यहीं पे। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक किए बगैर मत जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन को प्रेस करके जाना। और अगर आपको इसकी हूबहू PDF चाहिए तो आपको ये टेलीग्राम चैनल जो Mahan Sir के नाम से, इसको ज्वाइन कर लें, आपको PDF मिल जाएगी। और आपको PDF अगर हिस्ट्री और उसकी चाहिए, मतलब हिस्ट्री की अभी चल रही है मेरी PDF, तो उनकी चाहिए तो लिंक पड़ा हुआ है, आप पे करके आप उसको ले सकते हैं। तो फिर।